सद्ध सार दस्यू दस्यू सब्द आपने सुना होगा दस्यू बड़ा आज की समय में नेगेटिव है मगर पाली के समय में जो दस्यू सब्द है वो बहुत पॉजिटिव और बहुत उची लेवल कमाना जाता है आपने दस दिसाओं का सुना होगा के एक कालपनि करेक्टर है जिसको रामन नाम दिया गया रामन को ये दस सिर्थे और दस दिसाओं का ग्यान था दस दिसाओं का जो जिकर आता है वो पाली में गाथा के अंदर भी आता है तो दस दिसाओं का मतलब है जो दस पारमिताओं को मानता है यानि जो दस नियम है जिन से बुद्ध बनता है उनको जानता है या उनकी टक्टिस करता है और उनको अपने जीवन में लागू करके उनको बढ़ाता है ऐसे जितने भी लोग हैं, जो दस पारमिता या दस नियम को, उनको दस्य बोला करते थे, क्योंकि पाली के अंदर आधासे और फिर पूरा से लगاتے है, तो उस से स्मंदित हजाता है, से या को, यानि हम बुद्दस्य बोलते है, तो बुद्धस्य का मतलब है बुद्ध के लिए या बुद्ध से तो बुद्ध के लिए या बुद्ध को अगर आ गया जैसे बुद्धस्य हमने बुला तो बुद्ध को या बुद्ध के लिए ऐसी दस्य का मतलब है दस को या दस के लिए तो ये वहां से शब्द बना, दस करके बना, दस पारमिता वाला बना और इसको बाद में दस वंतु भी बोला गया दस वंतु का मतलब है जो दस चीजों के रखता हो अपने पास में वो दस वंतु हो गए और जो उनको बढ़ाता है इससे बाद में फिर दस से बना, दस से आज भी चलता है जो भारत के अंदर जो बनिया कम्यूटी है बनिया कम्यूटी में कुछ लोगों को दस से भी बोलते हैं वो दस से हैं, वो पुराने दस पारमिता वाले लोग हैं जिनको दस से बोला जाता है, दस से तो दस्य जो सब्द है वो बहुत ही पुराना सब्द है और इसको दस्थन से भी बोला जाता है जानि जिसने देख लिया है दस्थन कर लिया है सच्चाई का दस्थन कर लिया है उनको भी हम दस्यू बोलते हैं तो दस्यू जो सब्द है यानि दस्य सब्द है यह बहुत जिनके पीछे दास लिखा होता है धन्यवाद